विचार रखे हैं वह बहुत ही महत्वपून है हम सभी देश की सिमाओं की रक्षा में दिन रात लगे हमारे वीर जवानों के साथ चटान की तरख खड़े हैं उनकी वीरता उनके कौशल उनकी सुझबुच पर देश अटूट विश्वास रखता है इस सर्वदरिय बैटक के माद्यम से मैं सहीदों के परिवारों को भी विश्वास दिलाता हूँ कि पुरा देश उनके साथ है पुरा देश उन्हें नमन करता है साथियों पुर्वी लदाख में जो हुआ उसको लेकर आपने रक्षा मंत्री जी और विदेश मंत्री जी को सुना भी और प्रेजेंटेशन को भी देखा न वहां कोई हमारी सीमा में गुसाया है नहीं कोई गुसा हुआ है नहीं हमारी कोई पोस्ट किसी दूसरे के कबजे में है लदाख में हमारे बीस जाबाज सहीद हुए लेकिन जिन्होंने भारत माता की तरफ आँख उठा कर देखा था उन्हें वो सबक सिखा कर गए है उनका इशावरिय ये बलिदान हमेशा हर भारतिय के मन में अमीट रहेगा साथियों निश्चित तोर पर चीन द्वारा एलेसी पर जो किया गया है उससे पुरा देश आहत है आक्रोशित है ये भावना हमारी इस चर्चा के दौरान भी आप सब के माध्यम से बार बार प्रगट हुई है मैं आपको भी आस्वस्त कर रहा हूँ कि हमारी सेना देश की रक्षा के लिए कोई कसर नहीं छोड रही है डिप्लोईमेंट हो, एक्षन हो, काउंटर एक्षन हो जल थल नभ में हमारी सेनाओं को देश की रक्षा के लिए जो करना है वो कर रही है आज हमारे पास ये केपविलिटी है कि कोई भी हमारी एक इन जमीन के तरफ आँख उटा कर भी नहीं देख सकता है आज भारत की सेनाएं हर सेक्टर में एक साथ मूब करने में पूरी तरह सक्षम है ऐसे में हमने जहां एक तरफ सेना को अपने स्तर पर उचीत कदर उठाने के छुट दी है वहीं दूसरी तरफ डिप्लोमेटिक माध्यमों से भी चीन को अपनी बात दो टूंक स्पष्ट कर दी है भारत पीस और फ्रेंडशिप चाहता है लेकिन अपनी सोवरेनिटी की रक्षा हमारे लिए सर्वोपरी है और आप समने भी इसी भाव को प्रगट किया है साथियों बीते पांच बर्षव में देश ने अपनी सीमाओं को सुरक्षित करने के लिए बॉर्डर एरिया में इंफ्रसेक्टर डेवलेप्मेंट को प्राथिक्ता दी है हमारी सेनाओं की दूसरी आवशक्ताओं जैसे फाइटर फ्लेंज आदुनिक हैलिकॉप्टर मिसाइल डिफेंस सिस्टिम आदी पर भी हमने बहुत बल दिया है नए बने हुए इंफ्रसेक्टर की वज़े से खासकर एलेसी में अब हमारी पैट्रोलिंग की कैपेसिटी भी बढ़ गई है पैट्रोलिंग बढ़ने की वज़े से अब सतक्ता बढ़ी है और एलेसी पर हो रही गतिविदियों के बारे में भी समय पर पता चल रहा है जीन खेत्रों पर पहले बहुत नजर नहीं रहती थी अब वहां भी हमारे ज़वान अच्छी तरह से मॉनिटर कर पा रहे हैं रिस्पॉंड भी कर पा रहे हैं अब तक जीन को कोई पूछता नहीं था कोई रोकता टोकता नहीं था अब हमारे जवान डगर डगर पर उन्हें रोकते हैं उन्हें टोकते हैं बहतर हो रहे इंस्पास्ट्रक्टर से एक मदद ये भी मिली है कि हमारे जवान जो उस कठीन परिस्थिति में वहां तैनात रहते हैं उन्हें साजो सामान पहुंचाने में आसानी हुई है साथियों राष्ट हीत देश वास्यों का हीत हमेशा हम सभी की सर्वोच्च प्रात्विक्ता रही है चाहे ट्रेड हो कनेक्टिविटी हो काउंटर टर्रिजम हो भारत ने कभी किसी बाहरी दबाव को स्विकार नहीं किया है राष्टिय सुरक्षा के लिए जो भी जरूरी कारिय है जो भी जरूरी इंफरस्टेक्टर का निरमान है उसे इसी तरह तेज गती से आगे भी किया जाता रहेगा मैं आप सभी को सभी राजलितिक दलों को फिर से आस्वस्त करता हूँ कि हमारी सेनाएं सीमाओं की रक्षा करने में पूरी तरह सक्षम है हमने उने यथोचित कारिवाई के लिए पूरी छूड़ दी हुई है आप सभी ने इस बैटक के लिए अपना समय दिया अपने मुल्यवान सुझाओ दिये इसके लिए मैं सभी दलों का आप सभी देतरुत्वगण का रुदय से बहुत-बहुत आभार व्यक्त करता हूँ और आपके सुझाओ आगे की रणनिती में बहुत लाब करता हूँगे यह मुझे पुरा विश्वास है मैं फिर एक बार इस एक्ता का संदेश देने में आप जो बढ़ चट करके आगे आए हैं वे सेना का मोरल तो बढ़ाएगा देश के लोगों की हिम्मत बढ़ाएगा लेकिन दुनिया को भी जो संदेश जाना चाहिए वो पहुँचेगा और इसलिए आज की मिटिंग में आपकी ये सकारत वक भूमिका का बहुत मुल्य है उसका बहुत अइतिहास एक मरत्प है और इसलिए भी आप सभी अभिनंदन के अधिकारी हैं मैं फिर एक बार आप सब का धन्यवाद करता हूँ नमस्कार मैं आप सब्सक्राइब करता हूँ